हेलो स्टूडेंट्स, मैं मनोज शर्मा जनक सिंह चौहान के साथ MJ CLASSES में। आज हम देख रहे हैं हमारा लास्ट वीडियो MISSION 100 सीरीज़ का और लास्ट का टॉपिक है PHRASAL VERBS। हमें दो मार्क्स लाने के लिए ये क्वेश्चन सॉल्व करना है, यानी दो नंबर का आएगा। हमें ब्रैकेट में दिया जाएगी एक वर्ब और उससे कुछ नया शब्द बनाकर हमें खाली स्थान में भरना होगा। अब ये जो PHRASAL VERB है ये संयोजन होता है किसी प्रीपोजिशन अथवा एडवर्ब को क्रिया में मिलाने से, यानी मेन वर्ब में इन दोनों को या इन दोनों में से एक चीज़ को मिलाया जाएगा और एक नई वर्ब बनेगी, उसे बोलेंगे हम PHRASAL VERB। और सबसे बड़ी बात यह कि इसका जो अर्थ है वो अपनी मूल क्रिया से बिल्कुल भिन्न होता है। जैसे यहाँ पर हम देखते हैं कि जैसे गिव अप, तो यहाँ पर गिव का अर्थ तो देना होता है और अप का अर्थ होता है ऊपर, परंतु गिव अप का अर्थ क्या होता है? छोड़ना। तो दोनों ही अर्थ अलग है, गिव से और अप से। इसी प्रकार से हमें और PHRASAL VERBS बनानी है। ये क्या है, किस तरह हम इनका प्रयोग करते हैं, तो इसके लिए एक सेपरेट वीडियो है, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक है, वहाँ जाकर देखें और उसके बाद इसको सॉल्व करना शुरू करें। तो हम देखते हैं डायरेक्ट क्वेश्चंस किस तरह से आएंगे। पहला क्वेश्चन देखते हैं, the marriage, आई भूल गए, marriage soon after the birth of their first child, कि उनकी शादी, उनके पहला बच्चा जब हुआ, and since then they have been living separately, और उसके बाद से वो क्या रह रहे हैं, अलग-अलग रह रहे हैं। अब यहाँ पर ब्रेक, ब्रेक यानी टूटना, तोड़ना, तो यहाँ पर जो शब्द आएगा वो आएगा कि उनकी शादी उनके जल्दी टूट गई, यानी रिश्ता टूटा, और रिश्ता टूटने के लिए हम यूज़ करते हैं ब्रेक ऑफ इस PHRASAL VERB का। अब यहाँ पर पास्ट टेंस में बात चल रही है कि टूट गई थी, तो हम लिखेंगे यहाँ पर ब्रोक ऑफ और हमारा सेंटेंस कंप्लीट हो जाएगा। Next the police and arrested all the gamblers, फिर ब्रेक दे दिया पुलिस, अब यहाँ पर क्या आएगा हिंदी में, और गिरफ्तार कर लिया सभी गैम्बलर्स को, जितने भी जुएदार थे, जो जुए खेलने वाले थे उनको पकड़ लिया। तो यहाँ क्या होगा कि पुलिस ने सेंध लगाई, यानी चोरी छुपे घुसे और गिरफ्तार कर लिया। तो चोरी छुपे घुसना या सेंध लगाने को बोलते हैं ब्रेक इन। अब ब्रेक इन अगेन यहाँ पर पास्ट टेंस है सिंपल, तो हमारा हो जाएगा ब्रॉक, सेकंड फॉर्म आ जाएगी और इन, तो यहाँ पर हमारा PHRASAL VERB आएगी ब्रॉक इन। अगेन देखते हैं फोर्थ, मैनी now ए डेज, यानी आजकल बहुत सारे, neither take nor give any dowry because they have, आजकल ना तो दहेज लेते हैं और नहीं देते हैं, बहुत सारे लोग आजकल। This custom, इस प्रकार उन्होंने इस कस्टम को, कस्टम होता है प्रथा, तो इस प्रकार इस प्रथा को उन्होंने तोड़ दिया है। तोड़ने को क्या बोलेंगे, किसी प्रथा को तोड़ना, तो प्रथा को तोड़ने के लिए हम यूज करते हैं ब्रेक विथ। अब यहाँ पर ब्रेक की जगह अगर हमें गिव आता तो गिव अप भी हम लिख सकते थे, क्योंकि दोनों का मतलब सेम भी होता है, त्याग देना। तो इन्होंने लोग, इन लोगों ने क्या कर दिया, उन्होंने अब इस प्रथा को त्याग दिया है, तोड़ दिया है। तो यहाँ पर त्यागने का मतलब गिव भी आ सकता है, लेकिन हमें ब्रेक दिया गया है, तो ब्रेक से बनने वाली PHRASAL VERB ही हम लिख सकते हैं। तो हम लिखेंगे हैव आया है तो थर्ड फॉर्म आएगी, तो थर्ड फॉर्म में क्या होगा, ब्रोकन विथ, क्योंकि ब्रेक की थर्ड फॉर्म होगी ब्रोकन, इसलिए होगा ब्रोकन विथ। नाइन्थ देखते हैं हम, वी मस्ट नेवर, कि हमें कभी भी रनिंग बस, चलती हुई बस में से एनी अदर व्हीकल या फिर किसी भी वाहन में से कभी भी नहीं, नेवर आया। अब गेट, तो गेट का मतलब होता है प्राप्त करना, लेकिन इससे PHRASAL VERB बनानी है हमें, तो क्या होगा, या तो उतरने का या चढ़ने का। तो चलती हुई बस में से हम चढ़ तो नहीं सकते, उतरने का ही हो सकता है, तो यहाँ पर आएगा गेट डाउन, क्योंकि गेट डाउन का मतलब होता है उतरना, तो हम चलती हुई बस से कभी भी नहीं उतरना चाहिए। मस्ट आया है तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही हम यूज़ करेंगे, तो यहाँ पर भी क्या जाएगा, गेट डाउन, गोट नहीं आएगा। आगे देखते हैं the car in the way, और हमें दिया है ब्रेक। अब कार जो है रास्ते में ब्रेक से बनने वाली वो PHRASAL VERB जो यहाँ पर सेट हो सकती है। तो यानी कार जो है रास्ते में ख़राब हो गई, तो ख़राब बोल होने को बोलते हैं ब्रेक डाउन। अब हो गई सेकंड फॉर्म आएगी, तो यहाँ पर होगा ब्रोक डाउन, तो यानी कार रास्ते में ही ख़राब हो गई। पंद्रहवां देखते हैं, a fire on second floor of the building, आग थी वो दूसरी मंजिल पर भी, अब ब्रेक से बनी हुई PHRASAL VERB लिखना है, तो फैल गई क्योंकि आग जल्दी फैल जाती है और अचानक फैलने को बोलते हैं ब्रेक आउट, तो फैल गई सेकंड फॉर्म आएगी, तो हम लिखेंगे ब्रोक आउट। ब्रोक आउट का मतलब फटाफट फैलना, ये महामारी हो चाहे आग हो चाहे कोई बात हो। सिक्सटीन बहुत सरल है, students early in the morning to study, कि जो बच्चे हैं छात्र हैं वो बहुत जल्दी उठते हैं पढ़ने के लिए, तो गेटअप आएगा, गेटअप यानी उठना। उन्नीसवां देखते हैं, the fire brigade is meant to put out the fire. Put से बनी हुई पुट आउट लिखा है, कैसे कि जो आग है, आग बुझाने वाला दस्ता है, उसका मतलब ये है कि आग को जल्द बुझा दिया जाए, तो बुझाने को बोलते हैं पुट आउट। अब हम देखते हैं पिछले साल जो क्वेश्चंस आए हैं उनसे थोड़ा और ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। पहला क्वेश्चन है द डॉक्टर टोल्ड हर, डॉक्टर ने उसको कहा कि विद द ट्रीटमेंट, इसी इलाज के साथ या इस इलाज को, अब कैरी आया है, कैरी से बनता है कैरी ऑन। कैरी ऑन का मतलब है जारी रखना, आगे रखना या इसी को बनाए रखना। तो डॉक्टर ने कहा इसी इलाज को आप जारी रखें, तो यहाँ पर हम भरेंगे इसमें कैरी ऑन। दूसरा है she very well with his English और ब्रिंग। अब ब्रिंग से क्या बनेगा कि वह बहुत अच्छे तरीके से अंग्रेजी के साथ। अब ब्रिंग, ब्रिंग का मतलब लाना होता है, लेकिन इससे PHRASAL VERB बनेगी ब्रिंग अप। ब्रिंग अप का मतलब होता है लालन पोषण करना या उसका विकास होना। तो उसका लालन पालन उसकी अंग्रेजी के साथ साथ बहुत अच्छे तरीके से हुआ है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे हुआ है। सेकंड फॉर्म आएगी तो हम लिखेंगे ब्रॉट अप, क्योंकि ब्रिंग की सेकंड फॉर्म होती है ब्रॉट, तो इसमें आ जाएगा ब्रॉट अप। थर्ड है Sunil is very well with his English, same सेंटेंसेज है, लेकिन PHRASAL VERBS अलग अलग आएगी। इसमें कि सुनील क्या कर रहा है, he is very well with his English, अपनी अंग्रेजी के साथ, और गेट, तो गेट के साथ जब हम ऑन जोड़ देते थे बन जाता है गेट ऑन, और गेट ऑन का मतलब होता है सफल या सक्सेस या आगे बढ़ना, दोनों ये इतने सारे अर्थ होते हैं। तो इसका होगा कि सुनील बहुत आगे बढ़ रहा है अपनी अंग्रेजी के साथ, तो हम यहाँ पर लिखेंगे गेटिंग ऑन, क्योंकि इज आया है, बढ़ रहा है, रहा रही के लिए हम I N G जोड़ेंगे गेट में, तो बन जाएगा गेटिंग ऑन। नेक्स्ट देखते हैं कि he in the middle of sentence, कि वह और वाक्य के मध्य में ही, ब्रेक इन्हें तोड़ना, तो इससे हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वो वाक्य के बीच में बोलता बोलता ही रुक गया। तो रुकने के लिए अचानक जब वो रुक जाएगा तो यहाँ पर हमारे पास PHRASAL VERB है ब्रेक के आगे हम लगाएंगे ऑफ। अब वो रुक गया तो सेकंड फॉर्म है, तो हम लगाएंगे फिर यहाँ पर ब्रोक ऑफ, और हमारा सेंटेंस बनेगा कि वो बोलते बोलते अचानक बीच में ही रुक गया। नेक्स्ट देखते हैं कि she will never, कि वो कभी भी नहीं होगा, to my way of thinking, मेरे सोच के अकॉर्डिंग, वे यानी तरीका, कि मेरे सोचने का जो तरीका है उसके अनुसार वो कभी भी अब क्या नहीं होगा। यहाँ पर वर्ब दिया हमें कम, अब कम से क्या बन सकता है, तो कम राउंड एक PHRASAL VERB है। कम राउंड का मतलब होता है सहमत होना, तो यह कि वो कभी भी मेरे सोचने के तरीके से सहमत नहीं होगी। तो हम लिखेंगे विल आया है तो फर्स्ट फॉर्म में आएगी, तो इसमें लिख देंगे कम राउंड, कम राउंड का मतलब सहमत होना। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं कि my uncle's son is well with his studies in computer science. मेरे अंकल का जो लड़का है वो बहुत अच्छे तरीके से पढ़ाई में और कंप्यूटर साइंस में। अब यहाँ दिया है गेट, गेट से कौन सी PHRASAL VERB हमें लगानी है, तो हम एक बार इसका हिंदी ट्रांसलेशन करते हैं कि मेरे चाचा जी का लड़का बहुत अच्छे तरीके से कंप्यूटर साइंस में और अपनी स्टडी में सफल हो रहा है या आगे बढ़ रहा है। तो यहाँ पर हमने पहले भी इसका यूज़ कर लिया गेट ऑन का, कि वो अपने अंग्रेजी के साथ बहुत सफल है। तो यहाँ पर भी होगा गेट ऑन, गेट ऑन है ना सफल होना या आगे बढ़ना। तो मेरा अंकल का जो लड़का है वो बहुत आगे बढ़ रहा है, रहा है रही है लगा रहेंगे, इसलिए हम लगे, लिखेंगे इसको गेटिंग ऑन। तो इस तरह से बन जाएगा गेटिंग ऑन, कि वो अपनी स्टडी के साथ और कंप्यूटर साइंस में सफल है। सातवां है a student should the orders of his teacher, कि एक स्टूडेंट को अपने अध्यापक के आदेश और कैरी, कैरी के साथ अगर हम आउट लगाएंगे तो अपना मीनिंग बनेगा आदेशों की पालना करना। तो यहाँ पर ऑर्डर्स आया तो हमें तो ज़्यादा सोचने की आवश्यकता नहीं है कि एक विद्यार्थी को अपने अध्यापक के आदेशों की पालना करनी चाहिए। तो आदेशों की पालना करने के लिए अपने पास PHRASAL VERB है कैरी आउट। Should आया है, कोई चेंजेस नहीं होगा, सीधा हम लिखेंगे कैरी आउट। नेक्स्ट है आठवां, व्हेन यू गो आउट, कि जब तुम बाहर जाओ, प्लीज़ तो कृपया, लैंप, तो जो बत्तियां हैं उनको अब बाहर जाओ तो बत्तियों को बुझा देना, और बुझाने के लिए आता है पुट आउट। तो यहाँ पर फर्स्ट फॉर्म है, जब भी आप बाहर जाओ तो बुझा देना ऑर्डर के रूप में या रिक्वेस्ट के रूप में, तो हम इसमें कोई सेकंड फॉर्म या थर्ड फॉर्म नहीं लगाएंगे। फर्स्ट फॉर्म में रहेगा तो रहेगा पुट आउट, ऐसे कैसे लगाएंगे। नाइन्थ है the teacher Manish from the class to his assignment was not complete. तो हिंदी ट्रांसलेशन करते हैं, ये काफ़ी मददगार होता है हमारा। द टीचर के अध्यापक ने मनीष को क्लास से, क्योंकि एज जैसे कि उसने अपना जो गृह कार्य था वो पूरा नहीं किया था। तो जब गृह कार्य पूरा नहीं होगा तो टीचर मनीष से क्या करेगा, प्रेम करेगा या पिटाई करेगा या क्लास से बाहर निकालेगा। हमारा अंदाज़ा है कि वो क्लास से बाहर निकाल देगा। तो क्लास से बाहर निकालने के लिए हमारे पास टर्न से जो PHRASAL VERB बनेगी वो होती है टर्न आउट। टर्न आउट का मतलब है कमरे से बाहर निकाल देना या केवल निकाल देना। तो टर्न आउट का मतलब होगा निकाल देना। तो मनीष को कहाँ से निकाल दिया गया, अपनी क्लास से। अब यहाँ पर है पास्ट सिंपल आएगा, क्योंकि यहाँ पर कि उसके काम पूरा नहीं था इसलिए उसने टीचर ने मनीष को बाहर निकाल दिया। तो सेकंड फॉर्म आएगी और सेकंड फॉर्म टर्न की बनेगी टर्नड आउट। इस तरह से हमारा कंप्लीट होगा सेंटेंस। दसवां है students early in the morning, ये हम पहले कर चुके हैं। गेटअप आ जाएगा सीधा, गेटअप है ना उठना, तो students get up early in the morning study, वो पढ़ने के लिए सुबह जल्दी उठते हैं। Again swine flu has all over India. तो स्वाइन फ्लू है वो पूरे, स्वाइन फ्लू बीमारी है, बीमारी हमेशा फैलती है, अचानक फट पड़ती है। तो हम यहाँ पर आसानी से लिख सकते हैं कि ब्रोकन आउट, क्योंकि ब्रेक आउट का मतलब होता है फैल जाना। अब यहाँ पर हेज आया है तो हेज के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी, तो ब्रेक की थर्ड फॉर्म होती है ब्रोकन, इसलिए यहाँ पर लिखेंगे ब्रोकन आउट। बारहवां है when I was coming from school, कि जब मैं स्कूल से आ रहा था, आई माई ओल्ड फ्रेंड कम, तो मैं अपने मित्र से मिला। अब मित्र कौन सा था, ओल्ड फ्रेंड, पुराने मित्र से मिला। तो जब किसी से अचानक हम मिलते हैं तो हमारे पास PHRASAL VERB है कम अक्रॉस। अब मैं मिला तो केम अक्रॉस। इस तरह से सेंटेंस कंप्लीट होगा। इस तरह MISSION 100 की जो सीरीज़ थी उसका लास्ट वीडियो था। इस तरह हमारा पूरा सफ़र कंप्लीट हुआ। एग्ज़ाम के लिए बहुत बहुत बधाइयाँ, बेस्ट ऑफ लक। आप बहुत अच्छे नंबर प्राप्त करें और आपका नाम रोशन हो। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।